Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class 9th ENGLish की बुक जो मोमेंट्स है उसका chapter 8, A House is not a Home. इसका क्या मतलब है? हाउस, हाउस होता है एक मकान जिसमें आप रहते हैं, और होम कब बनता है वो जब उसमें फैमिली के मेंबर्स होते हैं, सारे के सारे आपके मदर फादर भाई बहन या जो भी आपके रिलेटिव्स हैं, मतलब आपके दादी दादा, सब लोग जब उसमें प्यार से रहते हैं तो एक मकान, एक घर बनता है। तो house is not a home, एक चार दीवारी खड़ी कर देने से कोई घर नहीं बन जाता। यही एक स्टोरी है इसमें। तो स्टार्टिंग में my first year of high school felt awkward. तो ये कहते हैं कि मेरा जो पहला साल था हाई स्कूल का, ये देखिए बाहर की कहानी, अ, स्टोरी है, इंडिया की नहीं, इंडिया में तो हाई स्कूल 10th को बोलते हैं, तो वहाँ पे बाहर जो हाई स्कूल फाइनल ईयर होता है स्कूल का, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो, इंपॉर्टेंट होता है मतलब। तो my first year of high school felt awkward. तो ये कहते हैं कि जो इनका पहला साल था हाई स्कूल का वो काफ़ी ऑकवर्ड था। After leaving junior high at the head of my class with all the seniority the upper grade levels could afford me, it felt strange starting over as a freshman. तो मतलब इसमें यही है, ये बताते हैं स्टार्टिंग में कि जब ये हाई स्कूल में गए थे तो इससे पहले जिस स्कूल में थे उस स्कूल में सबसे बड़ी क्लास इनकी थी, तो ये सबसे ज़्यादा सीनियर थे। तो सीनियरिटी छोड़ने के बाद एक फ्रेशमैन की तरह, मतलब एक नए तरह से नए स्कूल में नए स्टूडेंट की तरह इनके लिए स्टार्ट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था। The school was twice as big as my old school and to make matters worse my closest friend were sent to different high schools. और मतलब ये वाला जो स्कूल था वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा था मेरे पुराने स्कूल से, और मैटर वर्स बन, बन गया, मतलब काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गया इस बात से कि मतलब एक तो मेरा स्कूल चेंज हुआ, ऊपर से मेरे जितने भी अच्छे दोस्त थे ना, जो मेरे बहुत क्लोज फ्रेंड्स थे, अ, और तो कहते हैं, वो अलग-अलग स्कूल्स में चले गए थे, दूसरे हाई स्कूल्स में चले गए थे। आई फेल्ट वेरी आइसोलेटेड। ये कहते हैं कि काफ़ी ज़्यादा आइसोलेटेड फील करते थे। आइसोलेटेड का मतलब होता है अलोन, अकेला इनको काफ़ी ज़्यादा लगता था। I missed my old teachers so much that I would go back and visit them. मैं अपने स्कूल के पुराने टीचर्स को, पुराने स्कूल वाले जो टीचर्स थे उनको इतना मिस करता था कि मैं उनसे जा कर के मिलता था। They would encourage me to get involve in school activities so that I could meet new people. फिर वो कहते थे टीचर्स कि स्कूल की एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करो ताकि नए लोगों से मिलो, ताकि तुम्हारा वहाँ पे मन लगे। They told me that in time I would adjust and probably end up loving my new school more than I had my old one. और टीचर्स ने ये भी कहा कि हो सकता है टाइम के साथ साथ इतना ज़्यादा मतलब वो स्कूल पसंद आने लगे कि पुराने स्कूल से भी ज़्यादा वो नया स्कूल अच्छा लगने लगे।
They made me promise that when that happened I would still come by and visit them from time to time. और फिर वो उन्होंने कहा कि अगर ऐसा भी होने लगे कि तुम्हें वो स्कूल अच्छा लगने लगे फिर भी हमसे मिलने आते रहना। I understood the psychology in what they were saying but I took some comfort in it nonetheless. और फिर वो कहते हैं कि मैं समझ गया था कि वो ऐसा कह रहे हैं कि आ, मिलते रहना आकर के और ये सब समझा रहे हैं कि वो स्कूल ज़्यादा अच्छा लगने लगेगा, फिर भी मतलब अच्छा लग रहा था। ऑथर को अपने जो टीचर्स की बातें अच्छी लग रही थी कि मतलब वो उसको होता है ना सांत्वना दे रहे हैं या फिर कॉन्फिडेंस दे रहे हैं या फिर आप कह सकते हैं मॉरल बूस्ट कर रहे हैं कि अच्छा लगेगा वो वाला स्कूल भी तुम्हें। वन संडे आफ्टरनून, एक संडे की दोपहर को क्या हुआ, Not long after I had started high school, I was sitting at home at our dining room table doing homework. एक संडे की दोपहर को मैं उस स्कूल में ज़्यादा नए स्कूल में जाए हुए ज़्यादा टाइम हुआ नहीं था और दोपहर में बैठ करके मैं जो है अपनी अपना होमवर्क कर रहा था अपने ड्राइंग रूम में। It was a cold and windy fall day and we had a fire going in our fireplace. और मतलब काफ़ी ठंड भरा दिन था और हमारे उसमें फायर प्लेस होता है ना, जैसे कि जो काफ़ी ज़्यादा ठंडे देश होते हैं वहाँ पे एक अंगीठी टाइप की मतलब लकड़ी जला करके फायर जलती रहती है वहाँ पे, तो उनके फायर प्लेस में भी फायर जल रही थी। As a usual, as usual, my red tabby cat was lying on the top of all my papers, purring loudly and occasionally swatting at my pen for entertainment sake. और हमेशा की तरह जो वो थी मेरी जो कैट थी वो सारे के सारे पेपर्स के ऊपर बैठी हुई थी, परिंग कर रही थी। परिंग होती है जो म्यूइंग होती है ना, म्यू म्यू की आवाज़, उसको परिंग भी बोलते हैं। बीच बीच में परिंग कर रही थी। स्वेटिंग होता है टू हिट, झपट पड़ना एकदम से, मतलब हिट कर रही थी कभी कभी पेपरों को, इस तरीके से वो वहाँ पे बैठी हुई थी और पेन को हिट कर रही थी, हिला रही थी मेरे एंटरटेनमेंट के लिए, मतलब ऐसे ही इधर उधर थोड़ा बहुत वो खेल रही थी मेरे साथ। She was never far from me, वो कभी मेरे से दूर नहीं रही थी। I had rescued her when she was a kitten and somehow she knew that I was the one responsible for giving her the good life. वो हमेशा मतलब मेरे पास रही थी, मैंने उसको बचाया था जब वो छोटी सी बच्ची थी और तब से ही वो हमेशा मेरे पास रहती है और मे बी उसको पता है कि जो उसकी अच्छी सी लाइफ है उसको मैंने ही दी है। My mother kept stoking the fire to keep the house nice and warm. और जो उनकी मदर है वो स्टोकिंग कर रही थी, मतलब फायर को जला रही थी ताकि जो घर है वो गर्म रहे। Suddenly I smelled something strange. फिर एकदम से मेरे को कुछ अजीब सी, मतलब कुछ अजीब सा बदबू आई, कुछ अजीब सा सूंघा मैंने। And then I noticed it, smoke pouring in through the seamless seams of the ceiling. और फिर मैंने देखा कि ऊपर सीलिंग होती है, छत के ऊपर से स्मोक मतलब धुआं निकल रहा था छत में से। The smoke began to fill the room so quickly that we could barely see. और एकदम से क्या हुआ, इतनी तेज़ मतलब पूरे कमरे में धुआं भर गया, धुआं धुआं हो गया कि हमें कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा था।
Groping our way to the front door. Groping का देखिए वाला जो वर्ड है ना ग्रोपिंग, ग्रोपिंग का मतलब होता है टटोलना या फिर कोई चीज़ ढूंढना। तो हम अपना रास्ता बाहर की तरफ देख रहे थे बड़ी मुश्किल से। We all ran out into the front yard, और हम लोग सब अपने घर के फ्रंट यार्ड आगे की तरफ चले गए। By the time we made our way outside the whole route was whole roof was engulfed, मतलब engulfed in flames and it was spreading quickly. और जब तक हम लोग बाहर निकलते तब तक पूरी की पूरी छत जल चुकी थी और सब कुछ जो है फ्लेम्स में था, मतलब लपटें निकल रही थी हर चीज़ में से, बहुत ही तेज़ी से आग सब में फैल गई थी। I ran to the neighbours to call the fire department while I watched my mother run back into the house. और, अ, मैं जो है पड़ोसियों के घर में भागा ताकि वो फायर डिपार्टमेंट को फ़ोन करें फटाफट, और मैंने देखा कि मेरी मदर, मेरी मदर जो है वो घर के अंदर भाग के जा रही हैं। My mother then ran out of the house carrying a small metal box full of important documents. और फिर मैंने देखा कि मेरी मदर बाहर आ रही हैं एक मेटल के बॉक्स में उनके जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे घर में से लेकर के। She drop the case on the land and in crazed state run back into the house. और वो मेटल का जो बॉक्स है उन्होंने ज़मीन पे फेंका और क्रेज स्टेट में, मतलब बिल्कुल एकदम से ना पागलों की तरह वो फिर से घर के अंदर भाग गई। I knew what she was after, मुझे पता था वो क्या देख रही थी। My father had died when I was young and I was certain that she was not going to let his pictures and letters go up in the flame. और मतलब ये कहते हैं कि इनके फादर की डेथ जो है हो गई थी जब काफ़ी यंग थे, और फादर की जो पिक्चर्स थी, लेटर्स थे, वो जलने नहीं दे सकती थी उनकी मदर, वही लेने के लिए वो वापस घर में गई थी। There were they were the only things that she had to remember him by. I still I screamed at mother no. फिर भी मतलब कुछ यही जो पिक्चर्स वगैरह थी और लेटर्स थे, यही चीज़ें बची थी फादर की जो मेरी माँ के पास थी उन्हें याद रखने के लिए। फिर भी मैंने अपनी मदर की एकदम से चिल्लाया कि मत जाओ मतलब अंदर। I was about to run after her when I felt a large hand hold me back. और मैं मतलब उनके पीछे भागने ही वाला था, तभी मैंने फील किया कि किसी हाथ ने मुझे रोक लिया है। It was fireman. I hadn't even noticed that the street had already filled with fire trucks. और मैंने मतलब नोटिस ही नहीं किया था कि स्ट्रीट जो है हर तरफ फायर के ट्रक्स आ गए हैं। I was trying to free myself from his grasp, yelling, you don't understand, my mother's in there. और फिर वो मतलब मेरे को उन्होंने पकड़ा हुआ था, मैं खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, येल कर रहा था। पहले हाँ देखिए, ग्रेस्प का मतलब होता है पकड़ लेना, येल का मतलब होता है चिल्लाना कि मतलब तुम समझ नहीं रहे हो मेरी मदर अंदर है। He held on to me while other fire Fighters ran into the house और उस जो पर्सन था उन्होंने राइटर को पकड़ लिया था और बाकी जो फायर फाइटर्स थे वो घर की तरफ भागे। He knew that I wasn't acting very logically and that if he were to let go I would run. He was right. और फिर मतलब अगर वो मेरे को नहीं पकड़ता तो मैं आग की तरफ को चले जाता, इसी तरीके की ये बात कहते हैं। फिर He wrapped a blanket around me and set me down in our car. और उसने मतलब मेरे को रैप कर दिया, ब्लैंकेट से पूरी तरह से ढक दिया और मेरे को कार में बैठा दिया। Soon after that a fireman emerged from our house. और उसके थोड़े टाइम बाद मेरा, अ, हमारे घर से एक फायरमैन बाहर निकल के आए with my mom in tow. मतलब मेरी मॉम को जो पकड़े हुए, अ, एक फायरमैन जो है वो बाहर की तरफ लेकर के आए। He quickly took her over to the truck and put an oxygen mask on her. और फिर फटाफट से उसको मतलब मदर को ट्रक में ले गए और मदर के मुंह पर पे ऑक्सीजन मास्क लगा दिया। I ran over and hugged her. फिर ऑथर कहते हैं कि वो भाग के गए और अपनी माँ को मतलब हग कर लिया, उन्होंने गले लगा लिया। All those times I ever argued with her and hated her vanished at thought of losing her. तो जितने भी फिर कहते हैं ऑथर कि हर टाइम जब भी मैंने अपनी मदर से लड़ाई की थी या कभी मदर बहुत बुरी लगी थी, वो सारा का सारा जो गुस्सा था सब कुछ बाहर निकल गया, वैनिश हो गया, ख़त्म हो गया इसी थॉट से कि कहीं मैं मतलब ये सोच रहे थे कि कहीं अपनी माँ को खो ना दें। She is going to be okay said the fireman. फिर फायरमैन ने कहा कि तुम्हारी मदर बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। She just inhaled a little smoke, मतलब थोड़ी सी इन्होंने जो है वो धुएं को इनहेल कर लिया है, अंदर ले लिया है अपनी। And then he ran back to fight the fire while my mother and I sat there dazed. और फिर वो फायरमैन वापस चले गए आग को बुझाने के लिए और मैं और मेरी मदर डेज्ड मतलब वहाँ पर बैठते हुए सब कुछ देखते रहे। I remember watching my house burn down and thinking that there was nothing I could do about it. और मेरे को याद है कि मैंने अपना घर जो है, ये कहते हैं कि इन्होंने अपना घर जलते हुए देखा और उसके बावजूद भी अपने घर के लिए कुछ नहीं कर सकते थे। Five hours later, the fire was finally out. Our house was almost completely burned down, but then it struck me. I hadn't seen my cat. और लगभग पाँच घंटे बाद मतलब पूरी की पूरी फायर ख़त्म हो गई और ऐसा लग रहा था जैसे घर वहाँ पे बचा ही ना हो। उसके बाद ऑथर को याद आया कि उनकी कैट कहाँ है। वेयर वॉज माई कैट, मेरी कैट कहाँ है, मतलब वो हॉरर सा आ गया, मतलब नर्व में हॉरर सा बढ़ गया कि मतलब कैट कहाँ है। I realize that she was no nowhere to be found. और उन्होंने रियलाइज़ किया कि उनकी कैट जो है आसपास कहीं भी नहीं थी। Then all at once it hit me. The new school, the fire, my cat. I broke down in tears and cried and cried. I was suffering loss big time. और फिर उनकी कैट भी खो गई, उनका घर ख़त्म हो गया और उनको न्यू स्कूल भी उनको पसंद नहीं आ रहा था। ये सब कुछ सोच के ऑथर को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगा और वो बहुत ही भयंकर तरीके से फूट फूट करके रोने लगे। The fireman wouldn't let us go back in the house that night. और उस रात फायरमैन ने घर के अंदर वापस नहीं जाने दिया।
It was still too dangerous. Dead or alive, I couldn't imagine leaving without knowing about my cat. तो फिर वो सोचते हैं, मतलब जो ऑथर हैं वो काफ़ी ज़्यादा डर गए थे और वो घर में वापस अपनी कैट को देखने जाना चाहते थे, बट फायरमैन ने मना कर दिया कि अभी भी घर में जाना काफ़ी डेंजरस है। तो फिर भी ऑथर सोच रहे थे कि कैट कहाँ गई होगी, चाहे कुछ भी न्यूज़ मिले कैट के बारे में पता लगे। Regardless I had to go. We piled into the car with just the clothes on our backs and a few on the fireman's blanket and made our way to my grandparents house to spend the night. और फिर वही है कि जो भी सामान बचा था वो सब रखा और रात बिताने के लिए जो है अपने ग्रैंड पेरेंट्स के घर ये चले गए। Next day Monday I went to school. When the fire broke out I was still wearing the dress I had worn to church that morning, but I had no shoes. फिर वो कहते हैं कि नेक्स्ट मंडे स्कूल गए और वही ड्रेस पहनी हुई थी जो वो चर्च पहन के गए थे संडे को, मगर इनके पास कोई भी शूज़ नहीं थे। I had kicked them off when I was doing my homework. इन्होंने मतलब अपने जब होमवर्क कर रहे थे तो अपने शूज़ को निकाल दिया था। They become yet another casualty of fire, और मतलब वो भी कैजुअलिटी बन गए। कैजुअलिटी मतलब वही जो बुरी दुखद घटना बन गए जो फायर ने इनकी लाइफ में करी थी। So I had to borrow some tennis shoes from my aunt. Why couldn't I just stay home from school? My mother wouldn't hear of it, but I was totally embarrassed by everything. फिर वही ये सोच रहे थे कि फिर हाँ मतलब शूज़ जो है इन्होंने अपनी आंट से लिए, बोरो किए, और फिर ये सोच रहे थे स्कूल ना जाए, मगर फिर मदर से क्या कहेंगे, हर चीज़ से बहुत ज़्यादा एम्बेरस सा फील कर रहे थे। The clothes I was wearing looked weird. Clothes जो पहन रखे थे वो भी काफ़ी ज़्यादा वियर्ड लग रहे थे। I had no books और होमवर्क, इनके पास कोई बुक्स नहीं थे, होमवर्क नहीं था। And my backpack was gone, उनका बैकपैक जो भी सामान था वो सारा कुछ जा चुका था। I had my life in that backpack, वो कहते हैं कि मेरी पूरी ज़िंदगी थी उस बैकपैक में। The more I tried to fit in the worse it got. वो कहते हैं, सोच रहे होते हैं कि जितना मैं खुद को एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ उतना ही सब कुछ ख़राब हुए जा रहा है। I was I destined to be an outcast and a geek all my life. फिर वो कहते हैं क्या मेरी किस्मत में लिखा है कि मैं हमेशा अलग अलग ही रहूँगा, सबसे अलग, मेरे दोस्त नहीं बनेंगे, इस तरीके की ये बातें सोच रहे होते हैं। तो गीक जो होता है वो ऐसा बोलते हैं, वियर्ड अजीब सा, गीक जो है ना वर्ड ये फॉरेन में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो जो अजीब सा डिस्टर्ब्ड सा इंसान होता है ना उसको गीक बोलते हैं। I didn't want to grow up, change और have to handle life if it was going to be this way. फिर ये कहते हैं कि मैं बड़ा नहीं होना चाहता, लाइफ को हैंडल नहीं करना चाहता, अगर लाइफ को ऐसे ही जाना है तो। I just want to curl up and die. और कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि बस मैं मर जाऊँ, कर्ल अप एंड डाई मतलब टू सिकुड़ जाऊँ और ख़त्म हो जाऊँ, ऐसा ये सोच रहे होते हैं। I walked around school like a zombie. फिर कहते हैं कि ज़ॉम्बी की तरह मैं स्कूल के अराउंड घूम रहा था। ज़ॉम्बी होते हैं एक करेक्टर है, जैसे कि घोस्ट हो गए ना, उनको ज़ॉम्बीज़ बोलते हैं। एवरीथिंग फेल्ट सरियल, हर चीज़ जो है भ्रामक लग रही थी। सरियल जो है ना, ये होता है नॉट रियल, जो चीज़ भ्रामक हो, जो चीज़ सच्ची ना हो, हर चीज़ इनको ऐसी लग रही थी। And I was sure, I wasn't sure what was going to happen, और मेरे को श्योरिटी नहीं थी कि क्या होने वाला है। All the security I had known from my old school, my friends, my house and my cat had all been ripped away. जितनी भी सिक्योरिटी थी मेरे पास, मेरा ओल्ड स्कूल, मेरे फ्रेंड्स, मेरी कैट, मेरा घर, सब कुछ जो है वो उजड़ चुका था, मेरे पास से जा चुका था। When I walked through what used to be my house after school that day, I was shocked to see how much damage there was. फिर कहते हैं कि जब मैं स्कूल से घर की तरफ गया, जो पहले मेरा घर होता था उसको मैंने देखा तो अब वहाँ पर कुछ भी नहीं था। I was shocked to see damage, मतलब शॉक लगा डैमेज देख के कितना ज़्यादा डैमेज हो गया है। Whatever hadn't burn was destroy by the water and chemicals, जो चीज़ें जली नहीं थी वो पानी ने और केमिकल्स ने ख़त्म कर दी। They had use to put out fire, पानी और केमिकल्स ने जो चीज़ें बची थी उसको ख़त्म कर दिया था। Only material things not destroyed were the photo albums, documents and some other personal items that my mother had managed to hero-, heroically, heroically rescue, sorry. तो मतलब सब कुछ जल चुका था, कुछ थोड़ी बहुत फ़ोटो एल्बम डॉक्यूमेंट्स वगैरह बचे थे जो मेरी मम्मी ने मतलब रेस्क्यू कर लिया था, बहुत ही अच्छे से उसको जो बचा लिया था। But my cat was gone and my heart ached for her, मतलब मगर मेरी कैट तो जा चुकी थी और मेरे हार्ट में जो एक हो रहा था, मतलब जो पेन हो रहा था उसकी वजह से उसको तो कुछ कह ही नहीं सकते हैं। There was no time to grieve. My mother rushed me out of the house. और दुखी होने का, ग्रीफ का मतलब होता है दुख मनाना, शोक करना। शोक करने का टाइम नहीं था, मेरी मदर ने उसको बाहर निकाल लिया। We would have to find a place to live and I would have to go buy some clothes for school. हम लोग को रहने की एक जगह चाहिए थी और स्कूल में पहन के जाने के लिए कपड़े चाहिए थे। We had to borrow money from our grandparents because there were no credit card, cash or even any identification to be able to withdraw money from bank. हम लोग को मतलब अपने ग्रैंड पेरेंट्स से मनी उधार लेनी पड़ी क्योंकि उस टाइम हमारे पास कुछ क्रेडिट कार्ड, कैश या फिर आइडेंटिटी भी नहीं बची थी कि हम लोग बैंक से पैसा निकाल पाएँ। Everything had gone up in smoke, सब कुछ आग में जल चुका था। That week the rubble that used to be our house was being cleared off the lot. और फिर वो सब कुछ जो बचा था थोड़ा बहुत, रबल क्या होता है, डेबरी, डेबरी मतलब मलबा, जो भी मलबा भी बचा था हमारे घर का उसको साफ कर दिया गया था।
Um, even though we had rented an apartment nearby, I would go over to watch them clear away debris, hoping that my cat was somewhere to be found. और बल्कि हम लोगों ने पास में ही घर किराए पे ले लिया था, फिर भी मैं वहाँ पे जा रहा था, शायद मेरी वहाँ पे कहीं पे कैट मिल जाए। अब देखिए चैप्टर काफ़ी सारा बचा हुआ है अभी भी, तो एक काम करते हैं नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं इसके आगे वाला जो पार्ट है। ठीक है, वीडियो कैसा लगा आपको बता सकते हैं, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिएगा। Thank you.